मैं डॉक्टर प्रकाशन दराचारी गौवर्मेंट गदेज नोखा के इंदर एसोसेट प्रोफेसर कार्य लेतू मैं अपने पूरी परवार के साथ कोईट पॉजिटिव हो गया था पांस अदेश्य थे मेरा नुभव तीन निन मैं एमसी एच में डिशन रहा और बाकी मैं साथ आर दिन कोविड हस्पिटल रहा है मेरी माता जी है सिट्यसी साल की स्वस्टों कर लोटी है मैं में एमसी एच और कोविड दोनों की व्यवस्ताओं से बहुती प्रभाव इथ वहां के लेटिन बाथ्रूम में बड़ी ही की व्यवस्ता थी बहुत ही सहज महसु स्वाब में वहां पर दो दिन डाक्टर शाम और डाक्टर बालकिशा महां पर नीमित रूप से देखने के लिए आते थे तीस दिन मेरी मां की ऑक्सिजिएन कम हुई तो हमें ततकाल कोविड के अंदर शिफ्ट कर गिया गया मैं बैंगलोर में जॉप कर आता और अभी थोड़ टाइम के लिए खरया था लेकिन अनफॉर्सड़ेटली मैं मेरी फुली फुली फैम्यों कोविड हो गया उसमें हम सब एंच हॉस्पितल में एडमित हुए इस्टार्टिंग में काफी डाउटफुल था कि गोवर्मन आश्पितल जा रहे हैं वहां पर कैसा अरेजमेंट होगा क्या बैवस्ता होगी बड़ सब्सक्राइजिंगली वहां पर काफी अच्छा रिजमन था साफ सफाही थी स्टाफ काफी था जैसे हुए हम गए हमारा स्टार्फ ड्यूटी के उपर आ था हमारा टेस्ट देता था और पूछा था हमारे तभी कैसा है हमारे सज़ेस्ट करता था क्या क्या पढ़ना चाहिए सुबह श्याम डाट तीन विजिट हो थी दॉप्तर स्टियों आपके पूछे थी हमारा हाल चल कैसा है डेवे साफ सफ सफाई थी बहुत अच्छी सफाई थी मतलब पूरे जो वाल के अंदर सफाई की दरस्ता बहुत अच्छी थी और हम सव परिवार गए भी थे और स्वस्त हो गया है बहुत ही अच्छा था मैं श्रीवल अबाजार हूं मैं जैपुल में सफिस कर रहा था वर्क हो वोम से की विज़े से मैं यहां पिताने जाया था पूछी फैमली को कोवीड नाइंटीन ने चकड लिया था मैं मेरे पिता जी और मेरे दादा जी के साथ SSB कोवीड थर्ड फ्लोर पर हम शिप्त हु पहले कभी डर लगा था लेकिन मैनिकल स्टाफ के द्वारा जो हेल्प दी जाती थी इससे काफी मोटिवेशन और कॉर्फिटेस मिला था